Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं डेट शीट से संबंधित है। श्रीदेव सुमन उत्तराखंड यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम आ चुके हैं, सभी जितने भी ODD SEMESTER हैं उनके, और सभी की डेट शीट एक साथ इन्होंने जारी कर दी है। पहले इन्होंने स्टेप बाय स्टेप सभी क्लासेस की जारी की थी, लेकिन अब इन्होंने क्या किया है, आपके जो एग्ज़ाम सिक्सटीन डेट से होने थे अब वो एग्ज़ाम होने हैं आपके एटीन से। तो ऐसे एटीन से जब एग्ज़ाम शुरू होने हैं तो वो इस जो है धीरे धीरे सारे एग्ज़ाम आगे पीछे हो गए हैं। तो चलिए आपको बता देते हैं कि रिवाइज्ड आपकी डेट शीट आई है। तो जो आपकी पहली डेट शीट थी उससे उसको आप ना देखें, अब जो डेट शीट आपकी जारी हुई है तो उसको आप फॉलो करना। तो चलिए बना बता देते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हिंदी मिरर से अभी तक नहीं जुड़े हैं ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए, क्योंकि अभी आपको डेट शीट के बारे में बताया जा रहा है, फिर आपकी एग्ज़ाम की भी तैयारी कराई जाएगी और कुछ नोट्स अभी भी आपकी जो है प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी मिरर पर, तो आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं, नोट्स वहाँ से मिल सकते हैं। जो बीए के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी नोट्स हमने तैयार किए हुए हैं, तो बने रहना है हिंदी मिरर के साथ, लाइक और शेयर करते रहना। और ये वीडियो सभी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो होने वाली है, तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो उनके पास पहली डेट शीट है उसको फॉलो करेंगे और जो REVISED DATE SHEET आई है हो सकता है उन तक ये ना पहुंची हो, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो उन तक ये डेट शीट पहुंच जाएगी। तो मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करूंगी, आप अपना देख सकते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट हैं और कौन कौन सी डेट में आपके पेपर हो रहे हैं। मैं सिर्फ आपको फर्स्ट डेट बताऊंगी और लास्ट डेट, बाकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पोस्ट करके देख लीजिए। तो यहाँ पर जो आपका है BSc honours agriculture first semester, तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि हाँ टाइमिंग में भी थोड़ा चेंजिंग किया है इन्होंने। जो पहले टाइमिंग था वो आपका साढ़े सात से टाइम था, लेकिन अब इन्होंने टाइमिंग कर दिया है साढ़े आठ से ग्यारह। तो पेपर सीधा सीधा ढाई घंटे का, और जो पहले डेट शीट आई थी उसमें आपका थ्री आवर का पेपर हो रहा था, अब सीधा सीधा इन्होंने टू आवर पेपर कर दिया है, तो यानी कि ढाई घंटे का आपका पेपर कर दिया है। अब यहाँ पर पेपर देख सकते हैं फर्स्ट से टेंथ तक, यानी कि दस आपके पेपर होने हैं। पेपर के नाम यहाँ पर है, डेट यहाँ पर है, और डेट एटीन से लेकर आपके चलेंगे फाइव अप्रैल तक। अब चलते हैं BSc honours agriculture third semester, देख सकते हैं आपका टाइमिंग जो रहेगा वह रहेगा आपका ढाई बजे से पाँच बजे तक। आपका भी ढाई घंटे का ही पेपर होगा और आपके भी अट्ठारह तारीख से ही है और तीन अप्रैल तक आपके एग्ज़ाम होंगे। अब यहाँ पर आ चुके हैं बीएससी एग्रीकल्चर फिफ्थ सेमेस्टर। तो पहले ही हमने बता दिया था कि ODD SEMESTER की है डेट शीट। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके भी अट्ठारह से हैं और तीन अप्रैल तक होने हैं, लेकिन आपका टाइम रहेगा साढ़े ग्यारह से दो बजे तक। तो आगे चलते हैं, आगे यहाँ पर है बीएससी एग्रीकल्चर थर्ड सेमेस्टर।
ओल्ड सिलेबस, ठीक है, एक न्यू सिलेबस यानी कि जो आपकी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग जो जारी हुई है डेट शीट वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर न्यू ओल्ड सिलेबस जो वाले स्टूडेंट हैं उनके ओनली फॉर एक्स जो स्टूडेंट है जिनकी बैक है तो ये उनके लिए है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जो आपके पेपर होने हैं तो 18 तारीख से होने हैं और आपका टाइमिंग भी ढाई से पाँच बजे तक रहेगा। ध्यान से देखिएगा, ये जो है थर्ड सेमेस्टर की है लेकिन ये ओल्ड सेमेस्टर की है, ओनली फॉर एक्स यानी कि बैक स्टूडेंट जो हैं उनके लिए है। अब आगे आ चुके हैं हम। अब एक्स स्टूडेंट क्या होता है ये आपको थोड़ा समझा देते हैं। बैक जिनकी वो तो आगे चले गए हैं, वो जो है जो आप थर्ड सेमेस्टर वाले जो स्टूडेंट हैं जो अब फिफ्थ सेमेस्टर में होंगे और उनकी थर्ड में बैक आई होगी तो वो देंगे। और साथ में एक्स स्टूडेंट वो होते हैं जो स्टूडेंट्स फेल हो चुके हैं और वो दोबारा से फिर वही क्लासेस करते हैं तो वो जो है एक्स स्टूडेंट में जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे, क्योंकि रजिस्ट्रेशन एक ही बार होता है तो जिनका रजिस्ट्रेशन जैसे आपका पहले फर्स्ट ईयर कर रहे थे और आप फर्स्ट ईयर में फ़ेल हो चुके हो और अब जो सेमेस्टर शुरू हो चुका है और आप फेल हो चुके, आपकी ईयर बैक थी तो आपने एडमिशन लिया फर्स्ट सेम में तो आप रेगुलर तो होंगे लेकिन आप जो हैं एक्स स्टूडेंट में गिने जाएंगे और आपका रिजल्ट भी अलग आता है, आपका पेपर भी अलग आता है। इस बात को अच्छे से समझ लीजिएगा। अब है BSc agriculture fifth semester, old old syllabus वही यहाँ पर एक्स स्टूडेंट के लिए है और जो बैक स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है। अब आगे आ चुके हैं BSc agriculture seventh semester, old syllabus के ही स्टूडेंट्स हैं लेकिन यहाँ ऐसा इन्होंने कुछ नहीं दिया कि बैक के लिए है या फिर एक्स के लिए है, तो ये मेन के लिए होगा। आगे आ चुके हैं BSc honours horticulture first semester, इसके बाद BSc honours horticulture third semester, इसके बाद है BSc honours horticulture fifth semester, BSc horticulture fifth semester old syllabus, BSc horticulture seventh semester old syllabus, BSc honours forestry first semester, BSc honours forestry third semester, इसके बाद आपका फिफ्थ सेमेस्टर, फिर इसी सब्जेक्ट का आपका जो है बैक और एक्स स्टूडेंट्स के लिए है। इसके बाद है BCA first semester, BCA first semester के जो पेपर हैं वो सिर्फ चार ही पेपर हैं और टाइमिंग वगैरह यहाँ आपको दिखाई दे रहा है कि आपका भी साढ़े आठ से ग्यारह यानी कि ढाई घंटे का ही पेपर आपका भी जाना है। ये है आपका बीसीए थर्ड सेमेस्टर, फिर बीसीए फिफ्थ सेमेस्टर, इसके बाद आपका BSc information technology first semester, BSc information technology third semester, BSc information technology fifth semester, इसके बाद BSc computer science first semester, इसके बाद BSc computer science third semester, BSc computer science fifth semester, इसके बाद है BBA first semester, BBA first third semester, BBA fifth semester. ठीक है, डेट सबकी 18 से ही शुरू होने हैं, पेपर ढाई घंटे का ही हो रहा है सबका। ठीक है, अब यहाँ पर हम आ चुके हैं bachelor of fishery science first semester, subject जो है सेम ही है, थर्ड सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर, फिर इसके बाद सेवन सेमेस्टर, इसके बाद आ चुके हैं BSc food technology first semester, subject same third semester, फिर इसके बाद फिफ्थ सेमेस्टर, और फिर यहाँ पर है B J M C first semester, फिर B J M C third semester, B J M C fifth semester, इसके बाद है आपका B A honours journalism and mass communications अगर आप कर रहे हैं तो आपके पेपर भी 18 तारीख से हैं और आपका टाइमिंग भी पेपर का ढाई घंटे का, थर्ड सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर। और इसके बाद है BSc fashion designing first semester, तो आपके भी पेपर 18 तारीख से ही शुरू होने हैं और आपका टाइमिंग रहेगा साढ़े आठ से ग्यारह बजे तक। अब यहाँ पर BSc fashion designing third semester, fifth semester, इसके बाद है BSc animation and multimedia first semester. आपका टाइमिंग पता ये आपकी जो डेट शीट दोबारा रिवाइज्ड आई है ये इसलिए आई है, एक तो इन्होंने सिर्फ डेट चेंज की है और एक टाइमिंग चेंज किया है, क्योंकि मैंने भी आपको थोड़ी देर पहले बताया था जो पहले पेपर थे वो सब तीन घंटे के जा रहे थे, लेकिन अब जो डेट शीट आई है वो ढाई घंटे के पेपर के लिए आई है। आगे आगे चुके हैं बीएससी एनिमेशन फिफ्थ सेमेस्टर, इसके बाद आपका है bachelor of hotel management first semester, फिर इसके बाद थर्ड सेमेस्टर, सेवन्थ सेमेस्टर, इसके बाद है आपका BA tourism first semester, third semester, fifth semester, इसके बाद है आपका bachelor of physical education first semester, third semester, और यहाँ पर फिर है master of physical education first semester, third semester और आपका फर्स्ट सेमेस्टर। फिर है BSc home science first semester, BSc home science first semester, BSc home science third semester, BSc home science fifth semester, ठीक है। फिर है BSc microbiology first semester, BSc microbiology third semester, इसके बाद फिफ्थ सेमेस्टर, फिर इसके बाद आपका आ चुका है BSc honours biotechnology first semester, third semester, fifth semester. अब आ चुके हैं BSc biotechnology old syllabus fifth semester only for back paper students, ठीक है। यहाँ पर एक्स स्टूडेंट नहीं है, ओनली फॉर बैक पेपर, ठीक है। अब यहाँ पर आ चुके हैं BA yoga first semester, BA yoga third semester, फिर फिफ्थ सेमेस्टर, उसके बाद बीएफए है ना, first semester, third semester, fifth semester और सेवन्थ सेमेस्टर। इसके बाद बीएससी ऑनर्स एयरक्राफ्ट में आपका मेंटेनेंस फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं आगे थर्ड सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर और आपका फिर आ चुके हैं हम MSc agriculture plant breeding and genetics, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर इसके बाद यही पेपर थर्ड सेमेस्टर, फिर आपका आ चुका है MSc agriculture plant pathology first semester, फिर इसका थर्ड सेमेस्टर, इसके बाद आपका है फर्स्ट सेमेस्टर किससे, एमएससी एग्रो एग्रीकल्चर से, फिर आपका एमएससी एग्रीकल्चर, इसके बाद फिर एमएससी Information technology, MSc information technology, फिर इसके बाद है MSc horticulture first semester, third semester, और फिर आपका है MSc fishery science first semester. पहले आपके सारे बैचलर थे, अब सारे मास्टर शुरू हो चुके हैं। यहाँ पर MSc biotechnology first semester, third semester, फिर MSc microbiology first semester, third semester, इसके बाद आपका MSc food technology first, third, और फिर आपका master in hospital administration first semester, third semester, इसके बाद आपका MA mass communication first semester, third semester. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई, बहुत लंबी वीडियो बनने वाली है। आप अपनी जो भी आपकी क्लासेज है उसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पोस्ट करके अपना नोट डाउन आप कर लीजिए। MA yoga first semester, इसके बाद MA yoga third semester, उसके बाद आपका MSc agriculture botany first semester, MSc agriculture botany third semester, MSc agriculture आपका first semester, MSc agriculture third के बाद फिर आपका आ चुका है MSc agriculture soil science से फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, फिर MSc forestry first semester, third semester, और इसके बाद आपका master of fine arts painting applied part art first semester, third semester, और फिर इसके बाद है आपका MSc home science food and nutrition first semester, फिर थर्ड सेमेस्टर, फिर इसी के बाद आपका है फर्स्ट सेमेस्टर मास्टर मैनेजमेंट का, इसके बाद आपका इसी में थर्ड सेमेस्टर। तो ये सारी आपकी थी बीएससी सबकी। तो लेकिन यहाँ पर बीए का, बीए बीएससी बीकॉम का नहीं है, तो बीएससी बीकॉम की भी मैं वीडियो बनाऊंगी, शाम तक आपको मिल जाएगी। जितनी भी क्लासेस के यहाँ थे, तो अगर आप स्क्रीनशॉट लेने में या फिर आप पोस्ट करके वीडियो देखने में कहीं आपको परेशानी हुई और आपको अलग से डेट शीट चाहिए तो आप मुझे इस नंबर पर पूछ ले सकते हैं, eight one seven one seven nine six two five one. यहाँ पर आप अपनी पर्टिकुलर डेट शीट मुझसे ले सकते हैं। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और लाइक शेयर करते रहिए। देखते हैं इस वीडियो के कितने शेयर आते हैं, क्योंकि आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं आप किसी का अच्छा करते हैं। और आज होली का दिन है तो सभी के लिए अच्छा कीजिए और हिंदी मिरर के लिए भी अच्छा कर दीजिए। हिंदी मिरर को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए, क्योंकि आप बेल आइकन हिट करेंगे तो रिजल्ट भी आने हैं, आपकी एग्जाम की तैयारी भी होनी है। डेट शीट में चेंज होते रहते हैं, वो आप तक कैसे पहुंचेंगे सब्सक्राइब करने से, तो कर लीजिए और शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज सेंड कर दीजिए।